तो एनटीए ने N C H M J E के एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिए हैं। उसके बाद बात आती है अगर JEE mains और नीट की, तो बच्चों को वेट है कि एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बताना चाहता हूँ, अगर आप JEE mains, नीट या जेई एडवांस की तैयारी कर रहे हैं तो आप से फॉलो कर सकते हैं AR Squad Channel को, जो कि यूट्यूब पे आपको फ्री लेक्चर्स भी अवेलेबल कराते हैं और साथ ही साथ अनअकैडमी प्लस पे एक एजुकेटर भी हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे JEE mains, बिटसेट और नीट से रिलेटेड सारे लेक्चर्स और साथ ही साथ Cheat Codes और कुछ ट्रिक्स जो कि आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और चेकआउट करिए, क्योंकि अभी Supreme Court में याचिका डल चुकी है और दूसरी याचिका भी डाली जा चुकी है, जिसके अंदर कहा गया है कि JEE mains और नीट का जो एग्ज़ाम है वो अभी ना लिया जाए, उसे दिसंबर तक पोस्टपोन कर दिया जाए। अब यहाँ पर एडमिट कार्ड्स भी आने वाले हैं। एडमिट कार्ड की आपकी जो उम्मीद है कि हो सकता है कि आपको कल परसों तक कोई अपडेट आ जाए एनटीए की तरफ से कि एडमिट कार्ड कब रिलीज़ होने वाली है, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली डेट नहीं अनाउंस करी गई है, पर एडमिट कार्ड आ सकते हैं एनटीए के JEE mains और नीट के लिए, दोनों के लिए आ सकते हैं। अब यहाँ पर उसके बाद बात आती है Supreme Court में अगर डिसीजन कुछ आता है पोस्टपोन का, तब जाके हमें देखने को मिलेगा कि आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो किस तरह कैंसिल होते हैं। अगर एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होता है, अगर एग्ज़ाम कंडक्ट होता है तो सितंबर में किस तरह एग्ज़ाम लिए जाएंगे, क्योंकि जो कोविड के केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और बच्चे और पेरेंट्स दोनों ही इस चीज़ के लिए परेशान हैं कि एग्ज़ाम कैसे होंगे। और कुछ बच्चे ऐसे भी जो चाहते हैं कि एग्ज़ाम हो जाए, क्योंकि उनकी तैयारी इतनी अच्छी हो चुकी है, इतनी प्रिपेयर हो चुकी है कि अगर वो और लेट करते हैं तो उनकी तैयारी जो है वो थोड़ी सी ख़राब हो सकती है, उनको थोड़ा और लेट होने से दिक्कत आ सकती है। इसलिए कुछ बच्चे ऐसे भी जो चाहते हैं कि एग्ज़ाम हो जाए। वहीं ज़्यादातर बच्चे ऐसे हैं, ज़्यादातर जो परसेंटेज है बच्चों की वो यही चाहते हैं कि अभी एग्ज़ाम ना हो, एग्ज़ाम आगे पोस्टपोन हो जाए, क्योंकि अभी एग्ज़ाम देने की स्थिति नहीं है, हम सब जानते हैं। और जब एग्ज़ाम पोस्टपोन हुए थे पहले, उस समय जो केसेस थे वो काफ़ी कम थे। मतलब अगर हम कंपेयर करें उस समय कम की मतलब ये नहीं कि काफ़ी कम थे का मतलब ये है कि जो अब जो केस आ रहे हैं उससे काफ़ी कम थे। अब जो केस आ रहे हैं डेली वो इतने ज़्यादा आ रहे हैं। इसके बीच अगर एग्ज़ाम लिए जाते हैं तो उस समय जो एग्ज़ाम कैंसिल करेगा, उस समय जो एग्ज़ाम पोस्टपोन करा गया उसका कोई मतलब नहीं बैठता है। तो इसलिए बात यही है मेन कि यहाँ पे उम्मीद यही है कि JEE mains और नीट का जो आपका एग्ज़ाम है उस पर कोई ना कोई डिसीजन जल्द आ जाएगा और एडमिट कार्ड आपकी जल्द आने की उम्मीद है। जैसी कोई अपडेट आएगी आपसे भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी। एक समझ आए कोई भी आपका डाउट कमेंट कर सकते हैं, कोई भी आपका नोटिस हो तो नेक्स्ट बात करेंगे। Thank you.